नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबरों के साथ। राष्ट्रीय जनता दल यानी रजद के सुप्रीमो लालू यादव की हालत काफी नाजुक चल रही है। बता दें कि उन्हें देर रात को ही दिल्ली के एम्स में भर्ती कराया गया है, जहां वरिष्ठ डॉक्टरों की टीम उनके इलाज में जुटी हुई है। इससे पहले उन्हें पटना के एक निजी अस्पताल में भी भर्ती कराया गया था, जहां बुधवार की रात उन्हें एयर एम्बुलेंस से दिल्ली एयरलिफ्ट कराया गया। और अब आपको बता दें कि दरअसल दो दिन पहले ही लालू यादव अपनी पत्नी राबड़ी देवी के आवास पर सीढ़ियों से गिर गए थे, जिससे उनके शरीर में कई जगह फ्रैक्चर हुए। तीन फ्रैक्चर बताए जा रहे हैं और वो पहले से ही कई बीमारियों से भी जूझ रहे थे। ऐसे में अब चोट लगने के कारण उनकी हालत और भी ज्यादा खराब हो गई है। लालू यादव के दिल्ली पहुंचने के बाद उनके बेटे तेजस्वी यादव ने उनके स्वास्थ्य के बारे में जानकारी दी। बताया जा रहा है कि सीढ़ी से गिरने के कारण उनके शरीर में तीन जगह पर फ्रैक्चर हुआ है। इससे उनका शरीर पूरी तरह से लॉक हो चुका है और कहा जा रहा है कि उनके शरीर में मूवमेंट नहीं हो पा रही। तेजस्वी ने यह भी बताया है कि एम्स में उनका पूरा चेकअप किया जाएगा, जिसके बाद डॉक्टरों की टीम आगे के इलाज के बारे में तय करेगी। और केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों में मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया है। आपको बता दें कि एक हाई लेवल कैबिनेट मीटिंग हुई है और इसी दौरान जो हाई लेवल की जो मीटिंग हुई उसके बाद ये पद से इस्तीफा दिया गया। नकवी के साथ साथ केंद्रीय इस्पात मंत्री आरसीपी सिंह ने भी कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया है और दोनों का राज्यसभा कार्यकाल कल यानी कि आज खत्म हो रहा है। बता दें आपको कि नकवी को भाजपा ने पिछले दिनों ही हुए राज्यसभा के चुनाव में उम्मीदवार नहीं बनाया था और तब से ही कयास ये लगाए जा रहे थे कि पार्टी उन्हें किसी बड़े भूमिका में लाना चाहती है। अब सूत्रों के मुताबिक जो खबर सामने आ रही वो ये है कि उन्हें एनडीए की तरफ से उपराष्ट्रपति पद का कैंडिडेट बनाया जा सकता है। आपको बता दें कि नकवी अभी तक केंद्र सरकार में मंत्री रहे हैं और साथ ही वो राज्यसभा में भाजपा संसदीय दल के उपनेता भी रह चुके हैं। और केंद्रीय मंत्रिमंडल की इस बैठक के बाद मुख्तार अब्बास नकवी ने भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात की थी। हालांकि दोनों नेताओं के बीच क्या बात हुई इसकी आधिकारिक जानकारी नहीं मिल सकी है, लेकिन एक मीटिंग के बाद ही मुख्तार अब्बास नकवी ने अपना इस्तीफा सौंप दिया। भारत के पूर्व कप्तान और चेन्नई के सुपर किंग्स के मौजूदा कप्तान महेंद्र सिंह धोनी सात जुलाई यानी कि आज इकतालीस साल के हो चुके हैं और धोनी इस समय लंदन में अपनी पत्नी साक्षी और बेटी जीवा के साथ आईपीएल 2022 के बाद छुट्टियां मना रहे हैं। आपको बता दें कि बुधवार की रात को ही साक्षी ने धोनी के बर्थडे के लिए एक वीडियो शेयर किया और अपने पति महेंद्र सिंह धोनी को ट्वीट कर शुभकामनाएं दी। धोनी की बर्थडे पार्टी में उनके कई दोस्त पहुंचे थे, जिसमें टीम इंडिया के विकेटकीपर ऋषभ पंत भी शामिल थे।
तो वहीं पंजाब के सीएम भगवंत मान गुरुवार को दूसरी बार शादी करने जा रहे हैं। बता दें कि उनकी होने वाली पत्नी का नाम डॉक्टर गुरप्रीत कौर है, जो कि शादी की रस्में भी आपको बता दें कि चंडीगढ़ में स्थित सीएम हाउस में हो रही हैं। करीब 48 साल के भगवंत मान का 2015 में पहली पत्नी इंद्रप्रीत कौर से तलाक हो गया था। इसी के बाद उनकी पत्नी अपने बच्चों को लेकर अमेरिका चली गई। पहली पत्नी से मान के दो बच्चे हैं और वो मां के साथ अमेरिका में ही रहते हैं। बताया जा रहा है कि भगवंत मान के मुख्यमंत्री पद की शपथ ग्रहण समारोह में वो आए भी थे और सीएम भगवंत मान की होने वाली पत्नी हरियाणा की पिहोवा की रहने वाली बताई जा रही हैं। उनके परिवार में तीन बहनें हैं। साल 2013 में गुरप्रीत कौर ने अंबाला के मौलाना मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया और साल 2017 में उन्होंने डॉक्टर की पढ़ाई पूरी की। इस बीच साल 2019 में उनकी मुलाकात भगवंत मान से हुई और भगवंत मान तभी से संगरूर के लोकसभा सांसद थे। इसके बाद वो सीएम मान के विशेष कार्यक्रमों में भी शामिल होते हुए नजर आई। आपको बता दें कि सीएम पद के शपथ ग्रहण समारोह में भी गुरप्रीत कौर मौजूद थी और आज ये दोनों शादी के बंधन में बन जाएंगे। अगली खबर सोनभद्र से है, जहां सोनभद्र जनपद में जिलाधिकारी चंद्र विजय सिंह के नेतृत्व में सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाफ चल रहे जन आंदोलन मेरा प्लास्टिक मेरी जिम्मेदारी के अंतर्गत जनपद के सभी को घरों पर बोरी टांगने का लक्ष्य रखा गया। इसी को लेकर जन आंदोलन बनाने के लिए जनपद के सभी ग्राम प्रधान और जनप्रतिनिधि विधायक मंत्री के आह्वान पर जनपद के लगभग तीन लाख घरों पर बोरियां लगाई गई। इस अभियान के दौरान आपको बता दें करीब कई लोगों के भरोसे प्लास्टिक इकट्ठा किया गया, जिसमें कुल 4900 किलो प्लास्टिक इकट्ठा हुआ है। इकट्ठे हुए इस प्लास्टिक को निस्तारण के लिए अल्ट्राटेक सीमेंट फैक्ट्री को दिया जाएगा। और आज जिलाधिकारी चंद्र विजय सिंह ने पर्यावरण बचाने के लिए अनोखे प्रयास को कलेक्ट्रेट गेट के पास संतोष कुमार यादव, अतिरिक्त सचिव, नोडल अधिकारी, नीति आयोग, पुलिस अधीक्षक और मुख्य विकास अधिकारियों ने हरी झंडी दिखाकर प्लास्टिक को अल्ट्राटेक के लिए रवाना किया। आपको बता दें कि मेरा प्लास्टिक और मेरी जिम्मेदारी कार्यक्रम नीम चरणों में संपन्न हुआ है और प्रथम चरण में घरों पर बोरियां टांगी गई और दूसरे चरण में लोगों से ये अपील की गई कि प्लास्टिक आपकी तो आप ही की जिम्मेदारी और इसे अपनी जिम्मेदारी समझते हुए उसी बोरी में से डाले। और तीसरे चरण में 25 से 20 घरों तक ये प्लास्टिक को कलेक्ट कर एक जगह पर इकट्ठा करना, ये तीसरा चरण बताया गया और साथ ही साथ विकास खंड पर इन्हें इकट्ठा किया जाना है। और इसी के अंतिम चरण में आज प्लास्टिक इकट्ठा कर अल्ट्राटेक सीमेंट फैक्ट्री को निस्तारण के लिए जिलाधिकारी चंद्र विजय सिंह ने खुद 4900 किलो प्लास्टिक अल्ट्राटेक के प्रबंधन को हस्तांतरित किया है।
सारे देखिए, जनपद सोनभद्र में जिस तरह से हमने एक अभियान शुरू किया था, मेरा प्लास्टिक मेरा जिम्मेदारी, जिसमें लोगों के घरों से लोगों को मोटिवेट करके ये कहा गया कि वो लोग अपने घर के अंदर जो भी प्लास्टिक यूज़ हो रहा है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक यूज़ हो रहा है, उसको अपने घर के बाहर एक बोरा जो हम लोगों ने टंगवाया है उसमें उसको इकट्ठा करें। फिर उस सारे पूरे गांव से उस चीज़ को इकट्ठा करते हुए फिर फिर गांव से ब्लॉक में, ब्लॉक से फिर उसको हम लोग उसको ले जाएंगे कि उसको रिसाइकिल करने के लिए या उसको डिस्पोज ऑफ करने के लिए। तो ये अभियान बहुत बृहद स्तर पर जनपद सोनभद्र में चलाया गया। एक पूरा जन आंदोलन की तरह इस अभियान को देखा गया, उससे लोग जुड़े। उसमें सभी जनप्रतिनिधि, हमारे प्रधान भाई, हमारे पूरे पंचायती राज विभाग के सारे कर्मचारियों ने मिलकर इस।
और खबर कानपुर से है, जहां पुलिसकर्मियों का एक वीडियो वायरल हुआ है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कानपुर से। ये वीडियो भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये पुलिस वाले खुलेआम वसूली कर रहे हैं। दरअसल ये वीडियो वायरल हुआ है जहां पर भारी वाहन से सुविधा शुल्क लेने का ये वीडियो है, जहां ये पुलिसकर्मी जो भारी वाहन है उनसे सुविधा शुल्क वसूल कर रहा है। बिठूर थाना क्षेत्र का पूरा मामला बताया गया और इस वीडियो के सामने आने के बाद से ही इलाके में हड़कंप की स्थिति है। यहाँ भारी वाहन से सुविधा शुल्क वसूलते हुए ये पुलिसकर्मी साफ तौर पर देखा जा सकता है। और रुख करेंगे हरदोई का, जहां पर पाली थाने के ठीक सामने एक युवती को एक मनचले ने छेड़ दिया और इसके बाद वहां के जो स्थानीय लोग थे उन्होंने इस मनचले की जमकर पिटाई की है। इस पिटाई का एक वीडियो भी है जो तेजी से वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि इस मनचले ने इस लड़की को छेड़ा और इसके बाद लोगों ने इस मनचले को पकड़ लिया और जमकर पिटाई करना शुरू किया। मनचले युवक की पिटाई का ये वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो गया है। हालांकि पुलिस ने मनचले को हिरासत में ले लिया है, लेकिन युवती ने किसी प्रकार की तहरीर नहीं दी है। लड़की अपनी मां और दादी के साथ बाजार आई थी, तभी उसके साथ ये घटना हुई। बताया जा रहा है कि पाली थाना क्षेत्र के एक गांव निवासी युवती अपनी दादी और मां के साथ पाली बाजार आई थी और वो थाने के पास पैदल ही जा रही थी। इसी दौरान इस चौदे ने पीछे से आकर उसका दुपट्टा खींचकर छेड़छाड़ की। युवती के शोर मचाने पर आसपास के जो मौजूद लोग थे वो तुरंत दौड़ चले आए और इसके बाद चौदा भागने लगा। भीड़ ने उसे दौड़कर देखते हुए पकड़ लिया है और भगवतपुर स्थित उपकेंद्र के पास से इस आरोपी को पकड़ा गया, जिसके बाद आक्रोशित भीड़ ने इस मनचले की जमकर लात घूंसों के साथ पिटाई की है। हालांकि इस घटना के एक घंटे बाद ही मौके पर पुलिस भी पहुंची और आरोपियों को आरोपी जो शख्स है उसे भीड़ के चुंगल से छुड़ाया गया। पुलिस ने फिलहाल इस आरोपी को थाने पहुंचाया है और थाने में युवती ने अपने परिवार का हवाला देकर कार्रवाई की बात करने से इनकार कर दिया है। प्रभारी एसओ बीएन शुक्ल ने बताया है कि लड़की कार्रवाई नहीं चाहती और पुलिस फिर भी इस पूरे मामले पर कार्रवाई करेगी।
और इस बीच एक बड़ा फर्जीवाड़ा सामने आया है। आपको बता दें कि यहाँ पर इस फर्जीवाड़ा के चलते फर्जी दस्तावेजों पर शिक्षिका काम कर रही थी। खबर है प्रतापगढ़ से, जहाँ पर बीएसए ने एक बड़ी कार्रवाई की है और इस फर्जीवाड़े का खुलासा किया गया। दरअसल आपको बता दें कि दस्तावेजों पर, फर्जी दस्तावेजों पर ये शिक्षिकाएँ काम कर रही थी और इन्हीं शिक्षिकाओं पर अब प्रशासन की गाज गिरी है। दरअसल एमसीए और बीएसए ने नौ शिक्षिकाओं को बर्खास्त कर दिया है। ये शिक्षिकाएँ फर्जी अभिलेखों के सहारे नौकरी कर रही थी। विभाग के ऑनलाइन और ऑफलाइन सत्यापन में इस बात का खुलासा हुआ कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में इनका चयन हुआ था। 16 अक्टूबर 2020 में हुई थी ये शिक्षिकाओं की तैनाती और मामला उजागर होते ही ये शिक्षिकाएँ गायब हो गई हैं। बीएसए भूपेंद्र सिंह ने इन फर्जी शिक्षिकाओं के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का भी आदेश दे दिया है। बीएसए की कार्रवाई से शिक्षा विभाग में अब हड़कंप मच गया है और बीएसए ने कहा है कि इस मामले में जो भी दोषी मिलेगा उन पर भी कार्रवाई की जाएगी।
ये उनहत्तर हजार भर्ती से जुड़ी हुई शिक्षिकाएँ थी जिनकी काउंसलिंग के बाद प्रथम दृष्टया ऑनलाइन सत्यापन में मामला आया कि उनका जो टेट सर्टिफिकेट है वो फर्जी है और उसके बाद उनके वेतन जो था वो बाहर उस पर रोक लगा दिया गया था, उनको वेतन नहीं दिया जा रहा था।
है ना एक पेपर है थोड़ा थोड़ा सा प्लेन पेपर थोड़ा सा छोटा नहीं सर थोड़ा सा कोई पढ़ा के मिल जाएगा सर। जो लिखा पढ़ा गया वो सिर्फ थोड़ा सा उसको पढ़ा के दे देंगे।
फिर ऑफलाइन सत्यापन के लिए भेजा गया था पत्र वहाँ पे, तो उसमें समय लगा।
ये
उसी दौरान मेरी यहाँ पोस्टिंग हुई और ये मामला संज्ञान में आया मेरे, तो मैंने यहाँ पत्रवाहक के द्वारा भेज के और इसका सत्यापन का ऑफलाइन मैंने रिपोर्ट मंगवाया है, जिसमें ये बात प्रमाणित हो गई कि हाँ।
और रायबरेली में हाईवे के किनारे एक अधेड़ किसान का शव बरामद हुआ है। पुलिस ने फिलहाल शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है, लेकिन इस शव के मिलने से इलाके में दहशत का माहौल है। बताया जा रहा है कि पूरा मामला लालगंज थाना इलाके का है और नवरंग का पुरवा के पास सड़क के किनारे एक अधेड़ व्यक्ति का शव पड़ा दिखा है। ग्रामीणों ने इस शव को देखा और पुलिस को मामले की सूचना दी, जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर छानबीन की तो पता चला कि ये शव एक किसान का है और एक किसान की शिनाख्त टोड़ी गाँव निवासी तिरपन साल के महेंद्र सिंह के तौर पर हुई है। पुलिस इस बात की अब छानबीन में जुट गई है कि आखिर महेंद्र सिंह यहाँ कैसे पहुँचा और किन परिस्थितियों में उसकी मौत हुई है।
ये गाँव समरपहा के महेंद्र सिंह सनाफ जयचंद सिंह तहसील के पास में रोड के किनारे एक बॉडी मिली है, जिनकी शिनाख्त महेंद्र सिंह पुत्र जयचंद सिंह समरपहा के रूप में हुई है। उनके साला वहाँ आए थे, उन्होंने शिनाख्त किया। पुलिस द्वारा उनकी बॉडी को कब्जे में लेकर के पीएम की कार्रवाई करने हेतु पंचायतनामा भर के आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। चूँकि इनका परिवार नोएडा में पत्नी और और बच्चे रहते हैं, यहाँ पर केवल उनका साला था और ये रहते थे अपने मकान में।
और इस बीच सांसद हेमा मालिनी ने जिला विकास समन्वय और निगरानी समिति की एक बैठक की। कलेक्ट्रेट सभागार में यह बैठक हुई है, जहां पर विभाग से संबंधित अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए गए। मथुरा को इंदौर की तरह साफ सुथरा बनाया जाए और इससे हजारों की संख्या में आने वाले श्रद्धालु एक अच्छी छवि लेकर अपने शहर वापस जाएं और सफाई के मामले में मथुरा का उदाहरण दें। आपको बता दें कि इस बैठक में हेमा मालिनी ने यह भी कहा है कि निर्देश देते हुए प्रमुख मंदिरों के आसपास से क्षेत्रों के ठेलों को हटाकर अलग से एक वेंडिंग जोन बनाया जाए। इससे आने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी और यातायात भी प्रभावित ना हो।
विकास के विषय में ही बहुत सारे पॉइंट्स थे, वो सब उसके बारे में डिस्कस किया। लाइक सड़क योजना है, फिर डूडा का है, स्वच्छ भारत मिशन, अमृत योजना, जल निगम, देन बेसिक शिक्षा जो है, ऐसे बहुत सारे थे, रेलवे का था, देन हाईवे का, जो हमारे मथुरा को एकदम साफ सुथरा और बहुत अच्छा और करने के लिए जो प्रोजेक्ट्स हैं बहुत सालों से ये चल रहा है। अब इस बार थोड़ा लेट हो गया था ये दिस मीटिंग, क्योंकि इलेक्शन वगैरह में सब लोग बिजी थे, तो अभी बहुत ज़रूरी था, इसके लिए हम लोग।
आज विभिन्न विभागा विभागाध्यक्षों के साथ, सभी अधिकारियों के साथ आदरणीय सांसद महोदया मैम के द्वारा मीटिंग ली गई दिशा की, और इसमें सभी जो डेवलपमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, चाहे वो एनएचएआई है, चाहे वो हमारे रेलवे से संबंधित हैं अधिकारीगण, चाहे हमारे जल निगम से संबंधित अधिकारीगण हैं, नगर निगम के हैं, पंचायती राज अधिकारी हैं, शिक्षा विभाग के अधिकारीगण हैं, उनसे विभिन्न जो हमारी योजनाएं हैं शासन की, उनके बारे में जानकारी ली गई और उन्हें आगे तेज़ी से काम करने के दिशा निर्देश दिए गए। विशेषकर स्कूल्स में इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो, टीचर्स समय से स्कूल पर जाएं, शिक्षा की गुणवत्ता अच्छी हो, जो हमारी आंगनबाड़ी केंद्र हैं वो सही से संचालित हों, हमारे जो बच्चे हैं।
और खबर अब अलीगढ़ से है, जहां नगर निगम के द्वारा गृह कर बढ़ोतरी के मामले ने तूल पकड़ लिया है। यहां पहले नगर के मेयर के द्वारा नगर निगम के द्वारा बढ़ाए गए गृह कर को लेकर आपको बताते चले कि अलीगढ़ से ही तस्वीरें सामने आ रही हैं, जहां पर गृह कर को लेकर ये मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। मेयर के द्वारा नगर निगम के द्वारा बढ़ाए गए गृह कर को लेकर खेद व्यक्त किया गया था और अब पार्षदों के एक दल के द्वारा नगर निगम के खिलाफ मोर्चा खोल दिया गया है। पार्षदों के द्वारा एक खुला पत्र लिखते हुए नगर निगम के अधिकारियों को पलायन करने की धमकी दी गई। मांग पूरी न होने पर प्रदर्शन की भी चेतावनी दी गई है।
दरअसल ये पूरा मामला जिला अलीगढ़ के नगर निगम क्षेत्र का है, जहां पर नगर निगम के द्वारा गृह कर को बढ़ा दिया गया है। इससे आहत होकर नगर निगम के पार्षदों के द्वारा एकजुटता दिखाते हुए नगर निगम के खिलाफ ये मोर्चा खोल दिया गया है। अब नगर के जो पार्षद है उनका साफ तौर पर यह कहना है कि जनता के द्वारा उन पर भरोसा जताते हुए उन्हें वार्ड का प्रतिनिधि बनाया गया है। उनके द्वारा अपनी जनता के साथ धोखा नहीं होने दिया जाएगा। नगर निगम अधिकारियों के द्वारा अगर उनकी मांग पूरी न हो गई और नहीं की गई तो फिर नगर के पार्षदों द्वारा विरोध प्रदर्शन करते हुए अलीगढ़ से पलायन कर लिया जाएगा। इसी को लेकर एक पत्र भी उनके द्वारा नगर निगम के अधिकारियों को सौंप दिया गया है।
निर्णय यही लिया गया था कि जो नगर निगम द्वारा हाउटेक्स 2017 से 2022 तक, यानी कि कोई परसेंटेज की इंतहा नहीं, किससे जांच कराई, किससे सर्वे हुआ, कब सर्वे हुआ, यानी कि जनता पार्षदों के पीछे सुबह से पार्षद परेशान फ़ोन उठाते उठाते कि हमारा इतना बिल, हमारा how tax इतना आ गया, हमारा how tax इतना आ गया, घर पे लोग आ रहे हैं, जिस गली गुजर जाएं उसी गली में दस लोग इकट्ठे हो जाती हैं, पकड़ लेती हैं, बुला लेती हैं, रोक लेती हैं। क्या पार्षदों का चुनाव ख़त्म कर दें इससे और जनता गांव में जाके रहना शुरू कर दे, इस टैक्स से बचने के लिए मकान दे दे नगर निगम को। निर्णय यही।
अब बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे, रुख करेंगे बरेली का, जहां से सच्चाई उजागर करना एक पत्रकार को महंगा पड़ गया है। बताया जा रहा है कि बरेली में सच्चाई उजागर ना हो, इसके लिए प्रधानपति का चौथे स्तंभ पर हमला देखने को मिला है। दरअसल एक निजी न्यूज चैनल के पत्रकार अमल सैनी पर प्रधानपति नेमचंद ने हमला कर दिया है। पत्रकार का कसूर सिर्फ इतना था कि वो गांव में गंदगी को लेकर सच्चाई दिखाने की कोशिश कर रहा था। दबंग प्रधानपति की करतूत देखिए, जब पत्रकार अमल सैनी जान बचाने के लिए कोटेदार के घर में घुसा तो प्रधानपति नेमचंद ने कोटेदार की सरकारी मशीन के ही तोड़ डाला है और कोटेदार की जो मशीन थी उसे तोड़ दिया गया। साथ ही साथ कोटेदार पर भी हमला किया गया है। प्रधानपति दबंग और गुंडा किस्म का बताया जा रहा है। आपको ये भी बता दें कि थाना कैंट क्षेत्र के बहुआपुर गांव का ये पूरा मामला है। तस्वीरें भी आपको वहां से दिखा दें कि किस तरीके से यहां पर तोड़फोड़ की गई और कोटेदार की मशीनों को तोड़ दिया गया। साथ ही साथ पत्रकार के साथ कोटेदार की भी पिटाई की गई है।
और खबर कानपुर से सामने आ रही है, जहाँ पर दिव्यांग दलित महिला पर दबंगों का आतंक देखने को मिला। इस दलित महिला का यह आरोप है कि दबंगों ने महिला के घर की दीवार गिराकर जबरन कब्जा कर लिया है, जिसकी वजह से अब वो कहां जाए। इससे आपको बता दें कि महिला अब किससे गुहार लगाए, ये भी एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। मदद की गुहार लगाए हुए ये सोचकर बड़ा मुश्किल बताया जा रहा है। बता दें आपको कि ये महिला विरोध करने पर दबंगों ने महिला के साथ ही जमकर मारपीट की और उसे डराया धमकाया है। बताया जा रहा है कि पीड़ित महिला ने थाने पुलिस को भी जाकर शिकायत दर्ज करानी चाहिए, लेकिन पुलिस ने उसकी नहीं सुनी है।
हम कप्तान साहब के पास आए थे।
कितनी देर से यहाँ बैठी हैं आप?
साढ़े दस बजे।
कितना बज गया है?
बज गए होंगे साढ़े ग्यारह बारह बजने वाला था।
कोई आया नहीं?
नहीं, कोई नहीं आया।
तो आप परेशान होकर वापस जा रही हैं।
वापस जा रहे हैं, एक साल हो गए, हमारी कोई सुनवाई नहीं है।
क्या दिक्कत है?
हमारी दिक्कत यही है कि हमको बगल वाले हमको रहने नहीं दे रहे हैं। हमारे घर में घुस घुस के मारते हैं, ज़बरदस्ती।
कौन लोग? जबरदस्ती। कौन लोग हैं ये?
यादव।
यादव लोग। आप परेशान हैं।
बहुत परेशान हैं, एक साल से।
कितने साल से यहाँ दौड़ रहे हैं?
और इसी खबर के साथ ही बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.